Hi friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रिसमस अप्रोप्रिएट आई लुक। सबसे पहले मैंने अपने आईज़ को कंसील किया है। मैं यूज़ कर रही हूँ लॉरियल का इनफॉलिबल कंसीलर। कंसीलर को मैं पैक के कंसीलर ब्रश की मदद से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आप चाहे तो फिंगर भी यूज़ कर सकते हैं। कंसीलर को सेट करना बिल्कुल मत भूलना, वरना कंसीलर क्रीज करेगा और कोई भी eyeshadow ढंग से बैठेगा नहीं आपके लिड पे। तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ हुडा ब्यूटी का easy bake powder in the variant banana bread, और ये बहुत अच्छा फाइनली मिल्ड पाउडर है। मेबलिन का फिट मी पाउडर इसका अच्छा अफोर्डेबल ऑप्शन है। अभी मैं यूज़ कर रही हूँ अनास्तासिया का सॉफ्ट ग्लैम पैलेट। उसमें से मैंने मैट eyeshadow को लिया है, उसे मैं आउटर we पे अप्लाई कर रही हूँ और क्रीज पे भी अप्लाई कर रही हूँ। एक डेफिनेशन देने की कोशिश कर रही हूँ मैं अपनी आईलिड पे, ताकि हम जब इस पर मेटालिक आई शेडोज़ रखें तो सुंदर लगे, हमारा आई लुक फ्लैट ना लगे। बहुत आराम से मैं प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ताकि सब कुछ सीमलेस लगे, सॉफ्टन हो जाए हार्श एजेस भी। और आप भी टाइम लेके प्रोडक्ट को ब्लेंड करें, ऐसे ही ना छोड़ें, अच्छा नहीं लगेगा आपका ये लुक। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं अपना ट्रस्ट वर्दी प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, निक्स का ग्लिटर प्राइमर। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। हाँ, ये ठंडा ठंडा लगेगा आँखों पे, पर डरिए मत, ये ग्लू नहीं है कि चिपक जाएगा। इसको इसलिए यूज़ करते हैं ताकि जब ये थोड़ा सा टैकी हो तो इसके ऊपर आप मेटालिक शिमर आई शेडोज़ डालें और वो जो मेटालिक आई शेडोज़ है वो टिके, इधर उधर फैले ना। मैं यूज़ कर रही हूँ Colourpop का eyeshadow और ये single SuperShock eyeshadow है और पाँच छः सौ रुपये का आता है। Colourpop की वेबसाइट से ही ख़रीदा था मैंने। अगर आपने Colourpop हॉल वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पे वो जाकर देख लीजिएगा। मैं इसे अच्छे से अपने लिड पे पैक कर रही हूँ अपने फिंगर की मदद से, क्योंकि SuperShock आई शेडोज़ को बेस्ट अपने आँखों पे फिंगर से ही पैक करें, अच्छा पे ऑफ मिलता है कलर का। अभी मैं यूज़ कर रही हूँ Charmacy का 500 नंबर का Shade Shifter eyeshadow. ये ड्यूओक्रोम eyeshadow है और इसे मैं अपने आउटर we पे स्पेसिफिकली कर रही हूँ पैक, और इसके अंदर ग्रीन और पर्पल का टिंज है। इस लाइटिंग में शायद आपको पर्पल टिंज ज़्यादा ना दिखे, पर हाँ ये ड्यूओक्रोमैटिक है मेजरली। और मैं इसे आउटर we पे इसलिए पैक करी हूँ ताकि थोड़ा सा जो पर्पल टिंज है वो मेरे आउटर we पे दिखे।
अब मैं यूज़ कर रही हूँ मैक कॉस्मेटिक्स का प्रेस्ड ग्रीन कलर का शिमरी ग्लिटरी eyeshadow. ये बहुत ही finely milled sparkly eyeshadow है और ये मैक के 2021 Holiday collection का हिस्सा था। I really wish कि ये परमानेंट कर दे मैक, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। I absolutely enjoy using this product. और चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने अनास्तासिया का soft glam 2 mini palette use किया है और आउटर we पे फिर से मैंने वही मैट eyeshadow को पैक किया है ताकि जो मेटालिक eyeshadow और जो मैट eyeshadow है वो सीमलेस लगे। तो सब कुछ अच्छे से ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ हल्के हाथों से। आप देख सकते हैं ब्रश का पॉइंटी टिप जो है उसको यूज़ करके मैं सब कुछ ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ। और आप भी अपना टाइम लें, प्लीज़ प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड करें। अभी मैं दूसरे आँख पे निक्स का ग्लिटर प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ और सेम स्टेप्स फॉलो करेंगे हम और प्रोडक्ट्स को ले करेंगे अपने आईलिड के ऊपर। आप अगर बिगनर हैं तो I hope आपके लिए ये थोड़ा हेल्पफुल रहे वीडियो, क्योंकि इन डेप्थ मैंने आपके साथ शेयर किया है कब क्या करना है। अगर आपको किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ लेना, आई क्लैरिफाई।
ठीक है, तो आप ग्रीन आई शेडो को अच्छे से पैक करें। पता है ग्रीन आई शेडो मैं क्यों पैक कर रही हूँ Colourpop का? ताकि एक बेस मिले। इसके ऊपर जब आप और चीज़ें रखोगे तो एडहर करेगी चीज़ें और फिसलेंगी नहीं, ना ही क्रीज में सिंक होगी। तो दैट इज़ द रीज़न. वैसे आप आई शेडो स्टिक भी यूज़ कर सकते हो। अभी मैं यूज़ कर रही हूँ shade shifter eye shadow by Charmacy in the shade 500 duochrome है जो। और या I would say इस वीडियो में जैसे कि मैंने पहले बोला शायद आपको ना दिखे, पर मुझे ना बाहर uh, जब मैंने शूट कर लिया था ख़त्म, उसके बाद मैं uh, मुँह धोने जा रही थी तब मैंने देखा एक लो लाइटिंग में पर्पल शिफ्ट बहुत अच्छा है इसका वैसे। और ये हज़ार रुपये के अंदर का ही है, 800-900 का है। I don't think so it's worth paying that much for a single eye shadow, that too duochrome, क्योंकि मार्स कॉस्मेटिक्स भी 400-500 रुपये में ड्यूक्रोमेटिक आई शेडो ला चुके हैं। So yeah that's what I think. Okay, वही मैक का जो शिमरी ग्लिटरी ग्रीन कलर का आई शेडो है from the holiday collection, I have use that on my centre of the lids, या फिर uh, सिर्फ आधे लिड के ऊपर मैं ऐसे अप्लाई करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि थोड़ा स्पार्कलीनेस मिले और ये लुक और भी ज़्यादा सेलिब्रेटरी और फेस्टिवल अप्रोप्रिएट हो जाए, क्रिसमस अप्रोप्रिएट हो जाए। आप वैसे ऐसे लुक को वेडिंग सीजन में भी कर सकते हो। अगर आपका हरे कलर का सूट सलवार है या फिर साड़ी है तो you can definitely do this look, you know, no problem. अभी मैं अच्छे से अपने अंडर आइज़ पे जितना भी फॉल आउट हुआ था वो हटा रही हूँ। और मैं अभी एसेंस कॉस्मेटिक्स का gel stay and play gel eyeliner use कर रही हूँ अपने वाटर लाइन पे। ग्रीन कलर का पेंसिल है वो यूज़ कर रही हूँ मैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ एसेंस कॉस्मेटिक्स का सेलावी आई पेंसिल और ये सिल्वर कलर का आई पेंसिल है, बहुत बढ़िया है। इसके ऊपर मैं Natasha Denona का ज़ेनॉन मिनी पैलेट में से सिल्वर स्पार्कली आई शेडो यूज़ कर रही हूँ। वो मैं अपने inner half of the lower lash line पर पैक कर रही थी। अब मैं इसे ऊपर भी अप्लाई कर रही हूँ। ये मॉर्फे का पेंसिल ब्रश है, सिंथेटिक ब्रश है, बहुत अच्छा लगा मुझे। ऐसा करने से ना हमारा पूरा आई लुक कोहेसिव लगेगा कि ऊपर भी सिल्वर लगा है, नीचे भी सिल्वर लगा है। बहुत अच्छा लगता है मुझे ऐसा करना। अगर आपने ये ट्राई नहीं किया तो ज़रूर से करना। हुडा ब्यूटी का rusty pink lip liner apply कर रही हूँ मैं, काफ़ी क्रीमी है, आप देख सकते हैं एक बार में कितना अच्छा पिगमेंटेशन मिल रहा है हमें। अभी मैं dead roses by Anastasia Beverly Hills apply करूँ अपने लिप्स पे। मैट लिपस्टिक है, मेरी ड्राई लिप्स है क्योंकि मैं बीमार हूँ, तो येस दैट्स द रीज़न. आपको थोड़ा फ्लेकीनेस भी दिखा होगा। कंसीलर से मैं म्यूट कर रही हूँ अपने लिप शेड को। और अभी मैं फेंटी का रीरी ग्लॉस अप्लाई कर रही हूँ। हुडा ब्यूटी का मैंने मस्कारा अप्लाई कर लिया है। थोड़ा मस्कारा पहले से लगा रखा था मैंने एसेंस का। I am in love with this mascara because it gives me volume and curl as well. तो मैंने यूज़ किया है हुडा ब्यूटी का one coat wow mascara and that's it for today's video. हमारा आई लुक रेडी है। आप मुझे ज़रूर से बताना कि आपको ये आई लुक कैसा लगा। ये ट्यूटोरियल आपको कैसे लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। I hope आपको मैं समझा पाई कि मैं अपने इस वीडियो में क्या कर रही थी और आप भी स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो कर पाए। और ज़रूर से बताना कि आप क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं या नहीं। मुझे जैसा आई लुक चाहिए था मैंने क्रिएट किया, आप भी इसे क्रिएट करें और मुझे टैग करना मत भूलें। Take care, bye bye, don't forget to subscribe.